दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है एक बार फिर से fish Farming के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि 600 स्क्वायर फीट के तालाब में, यानी कि 30 फीट लंबा और 20 फीट चौड़ा तालाब में, इतना छोटा तालाब में हम मछली पालन कैसे करें। दोस्तों हम इतना छोटा तालाब में भी बहुत ही आसानी से मछली पालन कर सकते हैं। मैं वीडियो के आगे आपको बताऊंगा कि हम किस मछली का पालन कर सकते हैं और कितना लाभ हमें होगा, कितना खर्च होगा, पूरा जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगा। दोस्तों मात्र इतना छोटा तालाब यानी कि 30 फीट लंबा तालाब और 20 फीट चौड़ा तालाब से भी हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। तो पूरा वीडियो देखिएगा अगर आपको अच्छे से जानकारी चाहिए कि 600 स्क्वायर फीट के तालाब में हम सफल मछली पालन कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। बात करते हैं कि 600 स्क्वायर फीट का तालाब निर्माण से, तो आपको 30 फीट लंबा और 20 फीट चौड़ा यानी कि 600 स्क्वायर फीट का तालाब निर्माण करना है। तालाब निर्माण करने के बाद आपको चूने का छिड़काव करना है। अब बात करते हैं कि 600 स्क्वायर फीट के तालाब में हम कितना चूने का छिड़काव करेंगे। तो 600 स्क्वायर फीट के तालाब में यानी कि 30 फीट लंबा तालाब में और 20 फीट चौड़ा तालाब में आपको 40 केजी चूने का छिड़काव करना है, यानी कि चूने को घोलकर जब आप तालाब निर्माण कर लेंगे उसके बाद उसमें 40 केजी चूना डालेंगे। दोस्तों तालाब की गहराई जो होनी चाहिए वो 6 फीट होनी चाहिए, यानी कि 30 फीट लंबा तालाब और 20 फीट चौड़ा, और उसकी गहराई जो होगी वो 6 फीट होगी, जिसमें 5 फीट तक पानी रहेगी। चूना डालने के बाद हम तालाब में पानी भर देंगे 5 फीट तक। उसके बाद उसमें 30 केजी तक गोबर डालेंगे। गाय का गोबर हो या भैंस का गोबर हो, आप उसमें डाल सकते हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं pangasius मछली के पालन के बारे में कि जासर मछली का पालन हम मात्र 600 स्क्वायर फीट के तालाब में कैसे करें। दोस्तों हम बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। बात करते हैं कि कितना मछली का बच्चा हम 600 स्क्वायर फीट के तालाब में जासर मछली का रखेंगे। तो आप 1200 बच्चा बहुत ही आसानी से जासर मछली का 600 स्क्वायर फीट के तालाब में रख सकते हैं। तो दोस्तों जैसे कि मैंने बताया कि चूना डालने के बाद, पानी भरने के बाद, गोबर डालने के 48 घंटे के बाद आपको मछली का बच्चा अपने तालाब में रखना है 600 स्क्वायर फीट के तालाब में। दोस्तों क्योंकि हम जासर मछली का पालन करने जा रहे हैं 600 स्क्वायर फीट के तालाब में, तो यह एक ऐसी मछली है जो कांटेदार मछलियाँ होती है, जिसके शरीर में भी बहुत सारे कांटे निकले होते हैं, जो एक दूसरे को चुभती है और उससे एक दूसरे को घाव हो जाती है। तो जब हम कहीं दूर से लाते हैं इन मछलियों को तो एक दूसरे से टकरा कर इन्हें घाव लग जाता है। तो हमें करना है कि तालाब में रखने से पहले 5 घंटे पहले, 6 घंटे पहले हमें इन्हें पोटेशियम परमैंगनेट के घोल में नहला देना है अच्छे से, जिनसे इनमें कोई भी संक्रमण अगर होगी, कोई भी रोग होगी या जहाँ से ये आई है वहाँ कोई संक्रमण रहा होगा तो पूरी बीमारी इसकी ठीक हो जाएगी। पोटेशियम परमैंगनेट के घोल से 200 ग्राम के घोल से हम इन्हें नहला सकते हैं, जिससे इनमें होने वाली सभी संक्रमण दूर हो जाएगी।
दोस्तों, बात करते हैं कि जैसे कि हमने बच्चा तालाब में डाल दिया जासर मछली का, उसके बाद हम उसे भोजन में क्या देंगे। तो जैसे कि हमारा तालाब जो है वो छोटा तालाब है, तो हम उन्हें घर का भी बचा खुचा खाना दे सकते हैं, नहीं तो हम उन्हें होममेड फीड बनाकर अलग से दे सकते हैं, जिसमें हमारा राइस ब्रान आता है, सरसों की खली आती है, गुड़ आता है, मक्का का दर्रा आता है। तो ये सब मिलाकर भी हम जासर मछलियों के लिए भोजन बना सकते हैं, नहीं तो हम उन्हें फ्लोटिंग फीड भी दे सकते हैं। दोस्तों, बात करते हैं कि कितना हम भोजन उन्हें दें। दोस्तों, अगर हम घरेलू भोजन देते हैं, होममेड भोजन बना कर देते हैं, तो 20 केजी के आसपास हमें जब बच्चा उंगली के साइज़ का हो तो उस हिसाब से हम 20 केजी दे सकते हैं। जैसे जैसे बच्चा बढ़ता जाएगा वैसे वैसे हम भोजन की मात्रा बढ़ाते जाएंगे। तो जैसे कि छोटा सा तालाब होता है तो उसमें ऑक्सीजन की भी प्रॉब्लम आती है, लेकिन pangasius मछली जो है उसे ऑक्सीजन की, घुलित ऑक्सीजन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है, वो ऊपर आकर हमेशा सांस लेती है। लेकिन फिर भी बात करते हैं कि हम ऑक्सीजन की मात्रा कैसे बढ़ाएं। तो 600 स्क्वायर फीट का तालाब है, यानी कि उसमें बहुत ही कम पानी होता है, तो उसमें हम क्या कर सकते हैं कि सुबह में एक बार और शाम में एक बार हमें करना है कि कुछ बाल्टियाँ हमें ले लेनी है, दो तीन बाल्टियाँ हम ले लेंगे। उसके बाद बाल्टियों से हमें तालाब का कुछ पानी निकालना है और पाँच फीट ऊपर से हम उसी तालाब में उसी पानी को डालेंगे। तीन चार बार ऐसे हम सुबह शाम कर देंगे तो मछलियों के लिए ऑक्सीजन का निर्माण, घुलित ऑक्सीजन का निर्माण तालाब में हो जाएगा। दोस्तों, अब बात करते हैं कि हमें इन सभी चीज़ों को करने में खर्च कितना आएगा, यानी कि मछली का बच्चा, फिर से मछलियों को भोजन में खर्च कितना आएगा और हमें अंत में मुनाफा कितना होगा 600 स्क्वायर फीट के तालाब में, यानी कि 30 फीट लंबा तालाब और 20 फीट चौड़ा तालाब में मुनाफा हमें कितना होगा। दोस्तों, मछली का बच्चा में हमें छः हज़ार रुपये तक का खर्च आएगा। जासर मछली का बच्चा में हमें छः हज़ार रुपये तक का खर्च आएगा। दोस्तों, बात करते हैं कि तैयार कितने दिनों में ये सब हो जाएगी। तो चार से पाँच महीने, छः महीने में अगर हम अच्छे से भोजन खिलाते हैं तो ये सभी मछलियाँ 600 ग्राम से लेकर 800 ग्राम तक बहुत ही आसानी से हो जाएगी। अगर हम 1200 मछलियों का एवरेज साइज़ 600 ग्राम ही लेकर चले तो ये 720 केजी हो जाती है, यानी कि 720 केजी तक सभी मछलियों का वज़न हो जाता है। अगर हम रेट लेकर चले 110 रुपया ही 720 मछलियों का, तो उस हिसाब से हमें उन्यासी हज़ार दो सौ रुपये तक का मछली हमारी सेल होती है। जैसे कि दोस्तों मैंने बताया कि छः हज़ार रुपये तक का हमें बीज में और तीस हज़ार रुपये तक का हमें भोजन में खर्च आएगा, तो उस हिसाब से छत्तीस हज़ार रुपये तक का हमें खर्च आएगा। अगर उनासी हज़ार दो सौ रुपया में से छत्तीस हज़ार रुपये को घटाते हैं हम तो तैंतालीस हज़ार दो सौ रुपये तक का हमें फ़ायदा होता है। दोस्तों मैंने 600 ग्राम ही एवरेज साइज़ लेकर चला है। अगर कोई कोई मछली 800 ग्राम, एक के जी, डेढ़ के जी तक भी हो जाती है, तो इस हिसाब से आप जोड़ सकते हैं कि हमें पचास हज़ार रुपये तक का फ़ायदा होता है मात्र छः सौ स्क्वायर फीट के तालाब में।
दोस्तों, जैसे कि मैंने बताया है कि चार महीने से लेकर छः महीने के अंदर में मछलियाँ तैयार हो जाती है, तो आप साल में दो बार इसका कल्चर ले सकते हैं। दोस्तों, अधिक फ़ायदा के लिए आपको दो से तीन ऐसे तालाब रखने होंगे जिनसे आपको बहुत ही ज़्यादा pangasius मछली पालन में फ़ायदा होगा, मात्र 600 स्क्वायर फीट के तालाब में। तो दोस्तों, आशा करता हूँ एक छोटी सी जानकारी थी, आपको अच्छी लगी होगी।